इस कार्यक्रम को Joyce Meyer Ministries के मित्रों और भागीदारों द्वारा संभव बनाया गया है।
हे, आपका बहुत बढ़िया भविष्य है। आपका बहुत बढ़िया भविष्य है। आपका इतिहास आपका भाग्य नहीं है। आपका बहुत बढ़िया भविष्य है, पर आप इससे वंचित रह जाएँगे यदि आप अतीत से ही बंधे रहेंगे तो। ऑलराइट, खैर मैं इस सप्ताह एक सीरीज़ करने वाली हूँ जिसका नाम है pressing in and pressing on. आपने ताली नहीं बजाया, मुझे अपेक्षा भी नहीं थी। मैंने इसे कहना शुरू किया है gliding in and gliding on, क्योंकि मेरे ख्याल से हम ग्लाइड करना बेहतर चाहेंगे बजाय प्रेस के। अफसोस है, पर ये किसी विशेष व्यक्ति के विरुद्ध आरोप नहीं है, पर लगता है लोगों में वैसी सहन शक्ति नहीं है जैसी हुआ करती थी, क्योंकि मेरे ख्याल से ये ऐसे हैं क्योंकि जीवन ऑटोमेटिक हो गया है और किसी तरह से ज़्यादा कठिन भी है, पर किसी तरह से ये आसान भी है। मेरा मतलब है, एक फ़ोन कॉल करने के लिए हमें क्या कुछ करना पड़ता था, ये कमाल का है जो आपको करना पड़ता है। जब मैंने पहले पहल वचन का अध्ययन करना और उसकी शिक्षा देना शुरू किया, मेरा मतलब एक उपदेश देना और उसे देने के लिए सब कुछ इकट्ठा करना बहुत कठिन काम हो जाता है, क्योंकि तब आप इंटरनेट पर नहीं जा सकते और कह सकते थे मुझे पाप पर सभी शास्त्र वचन दो, आपको कॉन्कोरेंडेंस लेनी पड़ती है, आपको कुछ ये लेना पड़ता है या कुछ वो। मेरा मतलब है मेरे पास सब किताबें मिलती है और कई बार मुझे सात घंटे अध्ययन करना पड़ता है एक संदेश के लिए। और इस तरह हम सबको आसान चीज़ें मिली हैं, पर सब चीज़ें बहुत ही आसान हो जाती हैं। ईमानदारी से कहूँ तो इसका अंत ये हो जाता है कि चीज़ें हमारे लिए अच्छी नहीं रहती, पर आपके जीवन में हमेशा ऐसे समय आएँगे जब बातें आसान नहीं होंगी, या तो आप हार मान लेंगे या आपको थोड़ा दबाव डालना होगा। और दबाव डालने का मतलब यह है कि आप अपने प्रेशर के विरुद्ध दबाव डालो। इसका मतलब यह है कि शत्रु आपके विरुद्ध आ रहा है, बजाय इसके कि आप स्वयं को हरा लेने दें। आप कहते हैं बिल्कुल भी नहीं, मैं जानती हूँ परमेश्वर का वचन क्या है और जो कुछ भी उसने मुझे बताया मैं कर पा रही हूँ, मैं इससे पाऊंगी यीशु के नाम पर। मैं हार नहीं मानूंगी, मैं हथियार नहीं डालूंगी। अब मैं कल्पना कर सकती हूँ कि यहाँ लोग हैं, ये किस्म से मेरे हृदय में आया इससे पहले कि मैं यहाँ से बाहर आई। मेरे ख्याल से यहाँ कुछ लोग हैं और आपको बस ऐसा लगता है कि बहुत अरसा बीत गया और परमेश्वर ने आपके जीवन में कुछ ना किया हो।
कोई है? आप बस इंतज़ार कर रहे हैं, इंतज़ार कर रहे हैं, इंतज़ार कर रहे हैं, पर आपको बिल्कुल महसूस नहीं होता कि आपने कुछ बदला है, आपको महसूस नहीं हो रहा कि परिस्थितियाँ बदली हैं। मैं बस आपको ये बताना चाहूँगी कि जब तक आप विश्वास कर रहे हैं, परमेश्वर काम कर रहे हैं। सिर्फ इसलिए कि आप कुछ महसूस नहीं कर पाते या देख पाते, इसका मतलब ये नहीं कि परमेश्वर कुछ नहीं कर रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं। आप उन पर विश्वास करें। आमीन। तो बस इसे ना होने दे, बस निराश ना हो और हथियार न डाल दें। यदि कोई भी इस मुकाम पर है कि बस आप इंतज़ार कर रहे हैं हार मान लेने की, शायद आप आज रात आए हैं और आपने कहा परमेश्वर मुझे एक वचन की ज़रूरत है और आपको मुझसे बात करनी है, मैं बता रही हूँ, परमेश्वर कहते हैं हार मत मानिए। आमीन। परमेश्वर काम कर रहे हैं। और जानते हैं जब मैं किसी चीज़ का इंतज़ार कर रही हूँ, और हम सारों के लिए बातें होती हैं, आप में से कितने हैं इंतज़ार कर रहे हैं कुछ ऐसी चीज़ें जिसका हम इंतज़ार करते हैं, चाहिए चंगाई हो, सफलता, अपनी मिनिस्ट्री के बढ़ाने का इंतज़ार, या शादी, या शादी करना, या कुछ और भी, या जो भी हो, कारण कोई भी हो, बच्चे होना या बच्चों को घर से बाहर लेकर जाना। जानते हैं बच्चे जल्दी ही चले जाते हैं, जब वो अठारह के हो जाते हैं वो बाहर चले जाते हैं और अपने बलबूते पर जीतते हैं, उन्हें अपनी ज़रूरत नहीं पड़ती और आपको प्रार्थना करनी पड़ती है कि वो घर से बाहर जाएं। तो <laughs> जो कुछ भी हो जिसका आप इंतज़ार कर रहे हैं, यदि आप हार ना मान लें तो परमेश्वर आपको वो देंगे जो आपने मांगा है या उससे कुछ बेहतर। मैं चाहती हूँ कि आप ये समझ लें इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि आप यहाँ से जाएं। मैंने तो करोड़ों बार हार मानी, पर बात दरअसल यह है कि परमेश्वर चाहते हैं कि आप हार न माने तो वो आप सबको खड़ा कर लेंगे, आप सबको आगे बढ़ा देंगे। तो हमें कुछ बातों पर दबाव डालना होगा कुछ बातों से गुजरने के लिए, और ये एक सिद्धांत है जो हमें समझना होगा। एक अंडे के छोटे चूजे की चोंच के भीतर एक छोटा सा दांत होता है। वो दांत उनके पास तब भी नहीं होता है जब वो बड़े हो जाते हैं, पर उनकी चोंच के सिरे पर उनके पास ही छोटा सा दांत होता है, और जब उनके लिए समय होता है पैदा होने का, वो चोंच मारते हैं, चोंच मारते हैं, चोंच मारते हैं। मेरा मतलब ऐसा लगता है जैसे कि वो सड़ा अंडे के कवच को तोड़ना चाहते हैं। और कई बार शायद कोई सोचे कि उन्हें मदद की ज़रूरत है और वो उन्हें इसके लिए तोड़ दें, पर यदि आप ऐसा करते हैं तो क्या होगा, वो कमज़ोर हो जाते हैं और वो कभी वैसा नहीं कर पाते जो परमेश्वर की मंशा थी कि वो बने, क्योंकि वो काम, वो चोंच मारना, वो दबाव जीवन में आने का वो होता है जो बाद में उनकी मदद करता है जीवन से गुजरने में। तो ध्यान रखें कि अपने बच्चों पर ज़्यादा ढील न बरतें, क्योंकि कई बार उन्हें कई चीज़ों से गुजरने की ज़रूरत होती है ताकि वो तैयार हो जाएं कुछ चीज़ों से गुजरने के लिए। कुछ ऐसी चीज़ें जो उन्हें झेलनी पड़ेंगी जब बाद में सचमुच सब कठिन होता है। खैर, बस समझना है। <laughs> अब काम ना करना हमारे लिए कुछ नहीं करता, हमें दबाव डालना पड़ता है। दाखमधु तैयार होता है जब अंगूरों को एक दबाव से गुजरना पड़ता है, और अक्सर दाखमधु बाइबल में सामर्थ का प्रतिनिधित्व करती है। उदाहरण के लिए, नया दाखमधु पुराने मशकों में नहीं डाला जाता। मुख्यतः नई सामर्थ किसी ऐसे को नहीं दी जा सकती जो अभी भी किसी पुरानी चीज से लटका है। आपका बहुत बढ़िया भविष्य है। आपका बहुत बढ़िया भविष्य है। आपका इतिहास आपका भाग्य नहीं है। आपका बहुत बढ़िया भविष्य है, पर आप इससे वंचित रह जाएंगे यदि आप अतीत से ही बंधे रहें। तो आज हम बात करने वाले हैं नई शुरुआतों के बारे में, पर सबसे पहले मुझे थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देना होगा इन चीज़ों पर दबाव डालने के बारे में, क्योंकि यदि आप ये नहीं समझते कि ये सब आसान नहीं होने वाला और कई बार ये आपको इंतज़ार कराएगा, कई बार आपको चीज़ों पर दबाव डालकर गुजरना पड़ेगा। और इसका ये मतलब नहीं कि परमेश्वर अनुग्रह नहीं देते, पर अनुग्रह का ये मतलब नहीं कि परमेश्वर हमारे लिए हर बात करे जबकि हम बैठे रहें। आमीन। क्या अनुग्रह द्वारा विश्वास में आपने उद्धार पाया है? खैर, हम एक के लिए परमेश्वर का अनुग्रह है, क्योंकि हर कोई उद्धार नहीं पाता, क्योंकि हर कोई विश्वास नहीं करता। तुम्हारे लिए ऐसा ही हो, चाहे आप विश्वास करें, परमेश्वर हमें हमेशा एक भूमिका देते हैं। हम परमेश्वर के साथ सहभागी हैं। बस सचमुच कल्पना करें, कल्पना करें कि जीवन कितना बोरिंग हो जाएगा यदि हम बैठे रहें और कुछ ना करें और बस एक प्रार्थना करें परमेश्वर कि आपके लिए सब कुछ कर दें और वो आपको कर दें। परमेश्वर चाहते हैं कि हम उनके साथ सहभागी हों, उन चीज़ों को पूरा होते देखने के लिए जो उन्होंने हमारे लिए उपलब्ध कराई हैं। अतीत एक चुंबक की तरह है, ये हमें वापस खींचने की कोशिश करता है। क्या आपको कभी ऐसा महसूस होता है कि आपके साथ ऐसा हो रहा है, शत्रु कोशिश कर रहा है आपको आपकी पुरानी आदतों में खींचने की, ना केवल आपको दबा कर रखने की, आपको पुरानी आदतें याद दिलाने की? हम शांति को एक उदाहरण के रूप में लेंगे। मैं एक ऐसे वातावरण में पली बड़ी जहाँ कोई शांति नहीं थी। ईमानदारी से कहूँ तो मैं बढ़ा चढ़ा कर नहीं कह रही, मुझे पता नहीं था कि शांति क्या होती है। जब तक मेरी शादी नहीं हुई, मेरी फैमिली में हर कोई डिसफंक्शनल था।
बहुत डिसफंक्शनल। और बेशक मेरे पिता मेरा शोषण कर रहे थे, मेरी माँ को ये पता था, वो इसके बारे में कुछ करने से बहुत डरती थी। मेरा भाई मरीन्स में चला गया जब वो सतारा का था और वो जब वापस आया तो वो ड्रग्स का व्यसनी हो गया था और अंत में उसके जीवन का अंत हुआ अपने ही जीवन को ख़त्म करके, क्योंकि वो बस इतना कष्ट में था और लगता था कि वो इससे आज़ाद नहीं हो रहा और वो ऐसा व्यक्ति था जो दबाव नहीं डालता था। <laughs> वो दबाव डालकर हालातों से नहीं गुजरता था। वो चाहता था कि हर कोई उसके लिए हर काम करे। हमने उसे अपने घर में लिया क्योंकि वो हमारे साथ रहता था। मैं सोचती हूँ एक बार चार साल के लिए, और जब आपने ये नहीं कहा कि उठ और काम पर जा, पर यदि आप उसे उठाते नहीं तो वो वहाँ सोए रहता और काम पर नहीं जाता। आप ऐसा नहीं कर सकते, आप सबको परेशान नहीं कर सकते। इसे खुद खोजिए अगर आपको कुछ चाहिए। काम कीजिए। यदि आप काम करते तो आपको याद रहेगा कि चीज़ें कहाँ हैं। तो हमें कभी भी वो भविष्य नहीं मिलेगा जो परमेश्वर चाहते हैं कि हमें मिले, यदि आप ये सोचते हैं कि आप इसके लिए प्रार्थना करो और ये बस आपकी गोदी में आ गिरेगा। आप में से कुछ के आगे काफ़ी अद्भुत चीज़ें आई हैं, पर मैं आपको बता सकती हूँ जितना ज़्यादा परमेश्वर आपका इस्तेमाल करना चाहेंगे उतना ही ज़्यादा शत्रु आपके विरुद्ध आएगा। नया स्तर, नया शैतान। देखें, आप में से कुछ चीज़ों के बारे में परमेश्वर से ज़्यादा पूछते हैं। खैर, जब आप आशीष के लिए पूछते हैं <laughs> तो आपको ढेर सारे विरोध का सामना करना पड़ता है। मैंने महसूस किया कि परमेश्वर मुझसे अगली सुबह बात करेंगे और कहें, मैं चाहता हूँ कि तुम अपने वचनों में ज़्यादा सतर्क रहो, क्योंकि मैं अवसरों का बड़ा दरवाज़ा खोलना चाहता हूँ और इसमें बहुत सारे विरोधी आ जाएँगे। देखें, आपको बस अवसर ही नहीं मिलता, आपको विरोध भी मिलता है। और इसलिए जब परमेश्वर हमें ऊपर उठाना चाहते हैं, हमारे शरीर को नीचे जाना चाहिए। और देखें, मैं महसूस करती हूँ कि मैं पहले से अपने वचनों के प्रति बहुत ज़्यादा सतर्क हूँ, पर शायद बहुत ज़्यादा सतर्क नहीं हूँ। और आप देखें, महान परमेश्वर आपको इस्तेमाल कर रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा आशीषित करके, ज़्यादा जिम्मेदारी से जितनी हम में है। मुझे नहीं लगता कि मुझे नहीं लगता कि कोई अपने मुंह से सहायता कर सकेगा। हुँ? मत्ती सात तेरह और चौदह सचमुच दोनों शानदार शास्त्र वचन है। इसमें लिखा है, संकेत फाटक से प्रवेश करो, क्योंकि चौड़ा है वो फाटक और चाकल है वो मार्ग जो विनाश को पहुंचाता है, और बहुत तेरे हैं जो उससे प्रवेश करते हैं। मैं चाहती हूँ कि इसे समझने के लिए थोड़ा ज़्यादा समय ले। यहाँ लिखा है, मैं चाहता हूँ कि तुम फाटक से जाओ। और आप अगले वचन में देखते हैं, यहाँ लिखा है सकरा फाटक जो है वो दबाव द्वारा तंग बना दिया गया है। ये एम्पलीफाइड बाइबल का अनुवाद है कि सकेत है वो फाटक और सकरा है वो मार्ग जो जीवन को पहुंचाता है, और थोड़े हैं जो उसे पाते हैं। तो चौड़े मार्ग पर रहना आसान होता है। परमेश्वर ने एक बार मुझसे कहा था कि चौड़े रास्ते पर तुम्हारे शारीरिक सामान के लिए जगह है और आप ये सब अपने साथ ले जा सकते हैं। आप बस शारीरिक हो सकते हैं और चौड़े मार्ग पर चल सकते हैं। बहुत बार फिर भी लोग स्वर्ग में पहुंच जाते हैं। आप स्वर्ग में पहुंचते हैं क्योंकि आप विश्वास करते हैं, इसलिए नहीं कि आप सब कुछ परफेक्ट करते हैं, और हम कभी सब काम परफेक्ट नहीं करते। पर मैं अवश्य इस पर विश्वास करती हूँ कि एक मसीह अपने पूरे जीवन शरीर से ही जुड़ा रहता है। हालांकि शायद वह स्वर्ग में प्रवेश कर पाए, वो कभी अपने साथ किसी को नहीं ले जाएगा। आप में से कितने ये जानते कि मैं क्या कह रही हूँ? उनकी गवाही इतनी सशक्त नहीं होगी कि वो अपने साथ किसी को ले जा सके और वो यहाँ जीवन का आनंद नहीं लेंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि हम कभी शरीर में चलकर जीवन का आनंद नहीं ले सकते। हम सचमुच नहीं लेते। हमारा शरीर कोशिश करता है हमसे झूठ बोलने की और हमें ये बताने की हम और अधिक आनंद उठाने वाले हैं यदि हम वो करें जो करने को हमारा जी चाहता है, पर सच्चाई ये है कि हम इसका ज़्यादा आनंद नहीं ले सकेंगे। यदि हम अपनी भावनाओं के पीछे जाएंगे तो हमें एक विनाश के स्थान पर ले जाएगा। और शायद इससे ज़्यादा ये कि लोग हमें बताते हैं कि वो कैसे महसूस करते हैं। खैर, मैं सोचती हूँ जैसे कोई मुझे प्रेम नहीं करता। परमेश्वर प्रेम करते हैं। खैर, परमेश्वर ने पहले ही कहा है कि वो आपसे प्रेम करते हैं, तो उससे शुरुआत करना कैसा रहेगा? परमेश्वर आपसे प्रेम करते हैं। मैं उसे नहीं सुनती कि कैसे महसूस करती, मैं अपनी भावनाओं से दूसरी तरफ जीती हूँ। तो वो हमें बताता है कि आप संकरे रास्ते पर होना चाहते हैं तो आपको थोड़ा दबाव डालना होगा। और उस औरत का क्या जिसका अठारह साल से लहू बह रहा था और उसके पास जो कुछ था उसने डॉक्टरों पर खर्च किया और सब बेकार गया, और वो भीड़ पर दबाव डालते डालते उससे गुजरी। और यकीनन ये बहुत भारी भीड़ थी, लोग ठसाठस भरे हुए थे यीशु के इर्द गिर्द। और किसी कारण मुझे संदेह होता है कि ये औरत ज़्यादा बड़े डील डोल वाली नहीं थी। मैं उसका चित्र बनाती हूँ एक छोटी सी औरत के रूप में जो बहुत लंबे अरसे से बीमार रही है। खैर, कितना आसान होता है ये विचार नहीं होता खैर कि मैं कभी उस भीड़ से गुजर पाऊंगी। देखिए, कुछ लोग अपने मन में ही हार मान लेते हैं इससे पहले कि वो कोशिश करें। आप नहीं कर सकते, बस किसी कठिन चीज़ की ओर ना देखें और कहें खैर मैं ये तो कभी नहीं कर सकता। नहीं, आप किसी कठिन चीज़ की ओर देखें और कहें यदि परमेश्वर चाहते हैं वो करें तो वो मुझे सामर्थ्य देता है। और हमें ये शास्त्र वचन बहुत पसंद है और हम इसके लिए तालियां बजाते हैं। पर सुने, जो सचमुच ये कहता है जो मुझे सामर्थ देता है उसमें मैं मसीह के द्वारा सब कुछ कर सकता हूँ। वो हमें क्षमता देता है, पर काम हमें करना पड़ता है। अब मैं इसे स्पष्ट कर देना चाहती, मैं शरीर के कार्यों के जाने की बात नहीं कर रही, मैं इसकी बात नहीं कर रही कि अपने शरीर के द्वारा चीज़ों को करने की कोशिश करना, परमेश्वर के बिना कुछ भी करने की कोशिश मत करना। आपको हर चीज़ पर परमेश्वर का अनुग्रह चाहिए जो आप करते हैं ताकि ये कारगर हो सके, पर इसकी अपेक्षा न करें कि यही है जिसकी आपको आवश्यकता है, क्योंकि परमेश्वर आपसे मांगेंगे कि आप करें या ना करें कोई ख़ास काम। ये बहुत महत्वपूर्ण है कि हमें उनके आज्ञाकारी बनना है, चाहे ये आसान हो या ना हो, बिल्कुल ही बनना है। आमीन। ऑलराइट, अब मैं एक बयान देना चाहूँगी और मैं एक स्टेटमेंट दूंगी इस सप्ताहांत में बार बार, पर यह है कठिन हिस्सा। पर यदि आप इसे अपने दिमाग में डाल लें और इसे करने में वचनबद्ध हों, वाह, क्या कभी आप सफल होंगे? आपको वो करना शुरू करना होगा जो सही है, पर अभी भी आपको लगे कि ये गलत है। आमीन। आप में से कितने गोल्फर हैं? आप गोल्फ खेलते हैं? डेव, अपना हाथ ऊपर उठाओ। नहीं, खैर आप में से बहुत ज़्यादा नहीं है, आप में से कुछ काफ़ी स्मार्ट हैं, पर डेव मुख्यतः गोल्फर हैं। पर मैंने असल में उनके साथ 20 साल तक गोल्फ खेली है, फिर मेरी कोहनी का मांसपेशी खींच गई और मैं ना खेल सकी, और ये बहुत समय लेने वाला खेल है। और जब तब की मैं लिखने लगी थी और बस मेरे पास समय नहीं था, पर गोल्फ स्विंग सबसे असहज चीज़ है संसार में। आप ऐसा कभी नहीं सोचोगे, आपको इस पोजीशन में आना पड़ेगा ताकि एक बॉल को सीधा भेजा जा सके। मैं विश्वास नहीं कर सकती थी कि जब डेव मुझे सिखाने की कोशिश कर रहा था कि गोल्फ कैसे खेलना है, तो मैंने कल्पना भी नहीं की थी कि मुझे कभी इस पोजीशन में आना होगा, उस पागलपन वाली पोजीशन में बॉल को मारने के लिए। खैर, इस तरह का ही कुछ महसूस होता है जब आप कुछ सही करने की कोशिश करते हैं। खैर, ये बस गलत लगता है। ये ऐसे है जैसे कि मैं उस व्यक्ति से अच्छे से पेश आऊं जब उसने मुझसे अच्छा व्यवहार नहीं किया। आप क्या क्या प्रभु, क्या ये आदमी मेरा चर्च छोड़कर चला गया था और अपने साथ बीस परिवार ले गया था, और आप चाहते हैं कि मैं इसे साउंड सिस्टम दूं? क्या ये सही नहीं है? पर देखिए, परमेश्वर हमें एक उलट पुलट राज्य देता है जो हमें बाध्य करता है कि हम उसे सही और सीधा करें। पहला अंतिम होगा और अंतिम पहला। यदि आप और चाहते हैं तो आपको उससे निपटना होगा। मेरा मतलब ईमानदारी से कहूँ तो परमेश्वर का गणित कुछ इस तरह का है, पर यह काम करता है, पर मैं कुछ नहीं कहूँगी।
भावनाओं की पीड़ा को दबाते हुए निकल जाइए और वो करें जो आपको लगता है कि आपको करना चाहिए, तब भी जब आपको दर्द हो रहा हो। मैं इसे दोबारा कहूँगी, आप इंतज़ार नहीं कर सकते तब तक जब आपको महसूस होने लगे कि क्या सही है। मैं सोचती हूँ आज रात कितने लोग जो यहाँ हैं और आप किसी से नाराज़ हैं। मैं आपसे आपके हाथ खड़े नहीं करवाऊंगी क्योंकि मैं पहले से ही जानती हूँ इसका प्रतिशत कितना होगा। मैंने ये बहुत बार किया है, ये करीब सत्तर से अस्सी प्रतिशत होगा और आप यहाँ आए। आप एक चमत्कार चाहते हैं, आप चंगाई चाहते हैं, आप एक सफलता चाहते हैं, आप मिनिस्ट्री में होना चाहते हैं, आप अपनी नौकरी में हमेशा तरक्की पाना चाहते हैं। <laughs> हम्म। पर बस ये एक बात कि उस व्यक्ति को क्षमा कर दो, उसे भूल जाए, इसे जाने दो, इसे प्रभु के हाथ में दे दो। मुझे अपना पलटा देने वाला बनने दो, मुझे अपने लिए एक फल लाने दो। मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी, यदि आप हर बात में नाराज़ होना बंद कर देंगे और लोगों को क्षमा करेंगे, आप चकित रह जाएंगे कि परमेश्वर आपके जीवन में क्या कुछ करने की क्षमता रखते हैं। आपके पास शायद कोई व्यक्ति हो जिससे आप नाराज़ हो, पर आपको नाराज़ होने का कोई हक नहीं। पर यदि आप उस पर पूरी तरह नाराज़ होंगे तो परमेश्वर आपसे भी नाराज़ होंगे। पर फिर भी वो ऐसा नहीं कर रहे, वो फिर भी हम पर दया करते हैं, बार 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 बार। पर ये कठिन है, तुम्हें नहीं पता कि उन्होंने तुम्हारे साथ क्या किया। यकीनन परमेश्वर ये अपेक्षा नहीं करते हैं कि मैं उन्हें क्षमा कर दूं। खैर हाँ, वो अपेक्षा करते हैं, ये बाइबल में सब जगह है। और असल में हमारी प्रार्थनाएं कबूल नहीं होती, आप बस अपना समय ज़ाया कर रहे हैं। यदि आप परमेश्वर के पास जाने वाले हैं और प्रार्थना करने वाले हैं जबकि आप किसी से नाराज़ हैं, मेरा मतलब ये बाइबल में है। परमेश्वर कहते हैं कि वो प्रार्थना को सुनेंगे और यदि आपके हृदय में किसी के लिए बैर है <laughs> तो उसे छोड़ दे, इसे भूल जाएं और उसे जाने दें। देखिए, हम बस वही वचन सुन सकते हैं जो हमें पसंद है। मेरा मतलब यदि आप इसमें जाएं तो बाइबल से कुछ भी कहलवा सकते हैं और उसे चुनें और उठाएं। हमें पूरी किताब पढ़नी पड़ेगी, राइट? पूरी की पूरी चीज़। मैं आपको ये बता दूं, और मैं इसे आत्मदया से नहीं कह रही, ये कृपया मेरे लिए अफसोस करें, पर आपको कोई अंदाज़ा नहीं कि इसकी कितनी कीमत देनी पड़ी। और मैं पैसों की बात नहीं कर रही हूँ, <laughs> बिल्कुल भी नहीं। यहाँ तक कि अपने टूटे हुए प्राण की चंगाई के लिए भी मैं आपको बताती हूँ कि मेरे अंदर मर्दों के प्रति इतना विद्रोह था और जब परमेश्वर मुझे बताने लगे कि मुझे एक विनम्र पत्नी बनने की ज़रूरत है, मैं आपको एक बात बता दूँ, रुको, मेरा मतलब है ये बाहर निकल कर आया। हम्म। बाइबल में लिखा है कि परीक्षाएँ हमारे जुनून को बाहर लाती हैं और बहुत सी चीज़ें बाहर लाएँ इससे पहले कि हम किसी जुनून तक पहुँचे। आमीन। चलिए भी आप में से कितने लेडी को इस विनम्रता की बात में ए प्लस मिल सकता है? हम सोचते हैं कि कोई बात नहीं, ये एक नया युग है। और आप जानते हैं मैं इसकी बात नहीं कर रही किसी को बस अपना भरपूर फायदा उठा लेना, मैं बस अधिकार के प्रति विनम्र होने की बात कर रही हूँ। मैं आपको बता दूँ कि यदि आप अपने जीवन में बदलाव लाना चाहते हैं, आप इसके प्रति गंभीर हो जाएँगे। मैं इससे पहले शांति की बात कर रही थी और मुझे बिल्कुल पता नहीं था कि शांति क्या होती है जब तक डेव से शादी नहीं हुई, और उसके बाद उन्हें देखते हुए मैं थोड़ी स्थिर होने लगी। मैंने सोचा कि मुझे भी ये गुण चाहिए, मेरे ऊपर नीचे नहीं होना चाहती। हर बार जब मेरी परिस्थितियाँ बदलती हैं, पता है हर समय बस नाराज़ हो रही हूँ और तमाशे कर रही हूँ, और मेरा मतलब मुझे शांति चाहिए। खैर, मैंने शांति के लिए प्रार्थना की। <laughs> ओ प्रभु मुझे शांति दे, ओ परमेश्वर मुझे शांति दे, मुझे शांति दे। और कुछ भी बदला नहीं। आप जानते हैं क्यों? क्योंकि यीशु ने कहा मैं मैं तुम्हें अपनी शांति दिए जाता हूँ और अब बंद करो चिंता करना और परेशान होना। तो उन्होंने पहले से हमें वो दे दी है जिसकी हमें ज़रूरत है। हमें उसे सक्रिय करना होगा और उस तक जाना होगा। और इसमें मुझे कुछ साल लग गए, पर मैं ये पक्का इरादा कर चुकी थी कि शांति चाहिए। तो मैंने पहली बार शुरू की, पहली बात जो मैंने करनी शुरू की जो ये है कि मुझे क्या परेशान करता है। एक तरह से मुझे अपनी समस्याओं में वापस जाना पड़ा, क्योंकि आप जानते हैं कि कई बार आप गुस्से में होते हैं और आप नाराज़ हैं इससे पहले कि आप जान जाएं कि असल में क्या हो रहा है, और इसलिए कि हम एक तरह से इसमें वापस जाना चाहते हैं। इस समस्या की जड़ क्या है? देखिए, मेरे ख्याल से कुछ लोग किसी बात का शोक मना रहे हैं अभी तक जो उन्होंने 20 साल पहले खोई थी, और ये उनके अंदर से गुस्से के रूप में निकलता है। हमें सीखना होगा कि कैसे हम बातों को भुलाएं जो पीछे छूट गईं, और परमेश्वर को हम स्वयं को नई शुरुआत में लाने दें। परमेश्वर के पास आपके लिए एक नई शुरुआत है हमेशा।
आप फिर से शुरुआत कर सकते हैं। आप एक अंतिम अंधी गली में नहीं हैं। आपके लिए ये ख़त्म नहीं हुआ है। आप इतने बूढ़े नहीं हैं। चलिए भी मुझे ये पुरानी बातें मत बताओ। मैं दो महीने में चौहत्तर साल की होने वाली हूँ और मैं यहाँ ऊपर खड़ी हूँ। तो मेरा मतलब है हाँ कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो उस तरह काम नहीं करती जैसा हम चाहते हैं। मुझे इस मीटिंग में थोड़ी सहायता मिल रही, मैं सब कुछ स्वयं किया करती थी, पर मैंने अभी अभी कहा जो कुछ भी मेरे पास है प्रभु आप इसे समझाएँगे। आमीन। तो मुझे ये मत बताएँ कि आप बूढ़े हो गए हैं, कुछ भी कर पाने में मेरे बहुत से बच्चे हैं। मैंने मिनिस्ट्री तब शुरू की थी जब मेरे तीन किशोर और एक बेबी था। अपनी परिस्थितियों की ओर देखना छोड़ दें और कहें खैर ये संभव है, ये बहुत कठिन है, परमेश्वर के लिए सब कुछ संभव है। आमीन। खैर, ताकि हम एक नई शुरुआत को ले सके जो परमेश्वर ने आपके लिए रखी है, दो बातें हैं जो आपको करने की ज़रूरत है। उसे जाने जो पीछे छूटा है और आगे बढ़ो दबिश के साथ उन चीज़ों की ओर है। ये काफ़ी चुनौतीपूर्ण हो सकता है, पर याद रखें बाइबल में क्या लिखा है, आप मसीह में कुछ भी कर सकते हैं जो आपको सामर्थ्य देता है।
इस कार्यक्रम को Joyce Meyer Ministries के मित्रों और भागीदारों द्वारा संभव बनाया गया है।